प्यारे भाई बहनों, परमात्मा तत्व रूप से निराकार ही है। निराकार का अर्थ है जिसका कोई आकार नहीं है। इस संसार में तमाम ऐसे व्यक्ति जिन्होंने ब्रह्म ज्ञान की दात को प्राप्त नहीं किया है, वो भी कहते हैं कि परमात्मा निराकार है, परंतु उनका यह कहना है कि परमात्मा जब निराकार है तो परमात्मा को देखा कैसे जा सकता है? निराकार को देखा नहीं जा सकता। परंतु जिन्होंने पूर्ण सतगुरु के चरणों में आके इनसे ब्रह्म का ज्ञान प्राप्त कर लिया है, वो नहीं कहते कि परमात्मा को देखा नहीं जा सकता, परमात्मा के निराकार रूप को देखा जा सकता है। दरअसल हम भी, शायद आप जो ब्रह्मज्ञानी इस video को देख रहे हैं, आप भी इस ज्ञान को प्राप्त करने से पहले, यानी परमात्मा के तत्व ज्ञान को प्राप्त करने से पहले शायद यही समझते होंगे कि परमात्मा चूंकि निराकार है इसलिए परमात्मा को देखा नहीं जा सकता। परंतु जब गुरु के चरणों में आ गए और गुरु की कृपा से परमात्मा के दर्शन हो गए, तो फिर हम कहते हैं कि परमात्मा निराकार है, परंतु परमात्मा के निराकार तत्व रूप को देखा जा सकता है। और यह बात कि परमात्मा को देखा जा सकता है, यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने परमात्मा को देखा है, और केवल मैंने अकेले ने ही परमात्मा को नहीं देखा, जितने भी निरंकारी भाई बहन हैं उन सभी ने परमात्मा के निराकार रूप के दर्शन किए हैं। दरअसल निराकार का अर्थ है जिसका कोई भी आकार नहीं है। ज्ञान लेने से पहले हम निराकार का अर्थ लगाते थे अदृश्य होने से कि परमात्मा तो अदृश्य है, दिखाई नहीं दे सकता, परंतु परमात्मा अदृश्य नहीं है, परमात्मा निराकार है। निराकार के दर्शन किए जा सकते हैं जब जीवन में पूर्ण सतगुरु का प्रवेश हो जाता है। निराकार का अर्थ ये नहीं है कि निराकार को देखा नहीं जा सकता, कई चीज़ निराकार हैं परंतु उनके दर्शन किए जा सकते हैं, उन्हें देखा जा सकता है। जैसे आप जल को ले लीजिए, जल को आप कौन से आकार का नाम देंगे, किस आकार का नाम देंगे? जल भी तो निराकार है, उसका भी तो कोई आकार नहीं है, परंतु उस जल को हम देख तो सकते हैं। दूध, तेल, इसी तरह के जो लिक्विड हैं वो सारे के सारे निराकार ही हैं। निराकार का अर्थ समझना बहुत ज़रूरी है। निराकार का अर्थ है जिसका कोई आकार नहीं है। दूध को आप कटोरे में रख दीजिए तो कटोरे की आकृति ले लेता है, आप उसे किसी बाल्टी में रख दो, टब में रख दो या जिस भी बर्तन में रख दो, वो उसी की आकृति ग्रहण कर लेता है और उसमें से निकलते ही वो उस आकृति को त्याग देता है। तो जब वो निराकार हैं और उन्हें देखा जा सकता है तो परमात्मा का जो रूप, जो तत्व, जो तत्व रूप है वो निराकार है, और ऐसे तत्व रूप को हम जान सकते हैं पूरे सतगुरु की शरण में आकर। आप यह कमेंट देखिए, अन्नू भट्ट जी लिखते हैं, धन निरंकार संत जी, संत जी, मेरा एक दोस्त है, वो कहता है कि निराकार जिसका कोई आकार ही नहीं होता, वो तुम कैसे कह सकते हो कि तुमने निरंकार को देखा और तुम्हारा ज्ञान गीता वाला ज्ञान है। गीता में तो भगवान ने जो अर्जुन को अपना विराट रूप दिखाया था, उसके तो दस सिर आठ भुजाएं, वो विश्व स्वरूप था। वो कहता है मैंने गीता पढ़ी है, उसमें भगवान ने अपना स्वरूप निराकार ही बताया है, लेकिन निराकार को कोई देख नहीं सकता, तो तुमने कैसे देखा? अर्जुन ने भी नहीं देखा, तो तुम्हारे गुरु ऐसा कैसे कहते हैं? कृपा करें कुछ समझाएं। प्यारे भाई बहनों, इस कमेंट में जो प्रश्न उठाए गए हैं उन प्रश्नों का जवाब जानने के लिए हमें श्रीमद् भागवत गीता में अत्यंत गहराई तक उतरना पड़ेगा। श्रीमद् भागवत गीता भगवान की वाणी है। आप इसे जितनी बार भी पढ़ेंगे कुछ ना कुछ नई बात आपको जानने के लिए मिलेगी। इसलिए यदि आप इन प्रश्नों के उत्तर जानना चाहते हैं, श्रीमद् भागवत गीता में गहराई तक उतरना चाहते हैं, तो इस video को देखते रहिए, और यदि नहीं तो फिर इस video को यहीं पर बंद कर दीजिए। प्यारे भाई बहनों, आप जो कैलेंडर में ये रूप देखते हैं, कई सीरियलों में भी आपने ये रूप देखा है। ये रूप भगवान ने अर्जुन को उसकी विनती करने पर दिखाया। श्रीमद् भागवत गीता के ग्यारहवें अध्याय के तीसरे श्लोक में भगवान से विनती करते हुए अर्जुन कहते हैं, हे प्रभो, ऐब में तद्य था तथ त्वयमात्मानं परमेश्वर द्रष्टु मिच्छामि ते रूप मैश्वरम पुरुषोत्तम। हे परमेश्वर, आप अपने को जैसा कहते हैं ठीक वैसा ही है। दरअसल श्रीमद् भागवत गीता के दसवें अध्याय में भगवान ने अपने आप को सब कुछ बताया। आप जाकर के पढ़िए। वृक्षों में क्या हूं, पुरुषों में क्या हूं, मंत्रों में क्या हूं, गायों में क्या हूं, पक्षियों में क्या हूं, देवताओं में क्या हूं, सब कुछ अपने आप को बताया। आप विस्तार से पढ़िए। जब ये सब अर्जुन ने सुन लिया तो उन्होंने कहा ठीक वैसा ही है जैसा आपने कहा है, परंतु हे प्रभु, मैं आपके ज्ञान, ऐश्वर्य, शक्ति, बल, वीर्य और तेज से युक्त मैं आपके ऐश्वर्य रूप को प्रत्यक्ष देखना चाहता हूं। निराकार रूप की तो अर्जुन ने यहां पर बात ही नहीं कही है। उन्होंने कहा आपके ऐश्वर्य रूप को, जिसमें शक्ति हो, जिसमें सामर्थ्य हो, बुद्धि हो, वीर्य हो, बल हो और तमाम प्रकार का जिसमें तेज हो, ऐसे रूप के दर्शन करना चाहता हूं। निराकार के दर्शन की बात नहीं की। तो श्रीमद् भागवत गीता के ग्यारहवें अध्याय में भगवान ने अर्जुन को जो अपना ये रूप दिखाया, जो आप कई कैलेंडर्स में और कई सीरियलों में भी देखते हैं, ये भगवान का निराकार रूप नहीं है, ये भगवान का तत्व रूप नहीं है। यहाँ यह बात समझनी बहुत जरूरी है। और भगवान के इस रूप को देखकर अर्जुन डर गया और डर करके वो कहने लगा, हे प्रभु, नमः पुरतादथ पृष्ठतस्ते नमस्त्वते सर्वत एव सर्व अनंत वीर्य अमित विक्रम स्त्वम सर्वा समापनोषि तथो असि सर्वः। हे प्रभु, आपके लिए दाएं से भी प्रणाम, बाएं से भी प्रणाम, आगे से भी प्रणाम, पीछे से भी प्रणाम, ऊपर से भी प्रणाम, नीचे से भी प्रणाम, मतलब हर तरफ से उन्हें प्रणाम कर रहे हैं। मारे डर के भगवान के इस विराट विकराल रूप में, जिसमें सूरज भी है, चांद भी है, सितारे भी हैं, तमाम प्रकार के राक्षस भी हैं, देवता भी हैं, किन्नर भी हैं, गंधर्व भी हैं, किसी मुख से आग निकल रही है, किसी हाथ में गदा है, चक्र है, मतलब सब कुछ भयानक और विशाल रूप जो भगवान का है, उसको देखकर अर्जुन के होश खराब हैं और वो उनसे कह रहे हैं, हे प्रभु, मैं आपके इस पहले कभी ना देखे जाने वाले रूप को देख करके हर्षित हो रहा हूं और मेरा हृदय भय से व्याकुल हो रहा है, इसलिए आप इस रूप को हटाकर आप अपने चतुर्भुज विष्णु रूप में मुझे दर्शन दीजिए। अभी यहां एक बार भी कोई निराकार तत्व रूप का वर्णन हुआ क्या? एक बार भी नहीं हुआ। भगवान का ये रूप तत्व रूप नहीं है, मतलब ये रूप वो नहीं है जो स्थिर है, अचिंत्य है, अच्छेद्य है, अभेद्य है, हर समय मौजूद रहने वाला है, जो असीम है, किसी भी सीमा में जो आ नहीं सकता, ये वो रूप नहीं है। इस रूप की तो सीमा है, भले ही ये रूप विराट है। अपने इस रूप के बारे में अर्जुन ने जब भगवान से पूछा ना कि हे प्रभु आप कौन हैं, इस रूप को देखकर तो भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, मैं बढ़ा हुआ महाकाल हूं। भगवान ने यहां एक बार भी ये नहीं कहा कि ये मेरा वास्तविक रूप है, ये मेरा निराकार रूप है, और ना ही अर्जुन ने निराकार रूप को देखने की इच्छा प्रकट की। बाद में अर्जुन ने जब भगवान से कहा आप अपना मुझे वो विष्णु रूप जो चार हाथों वाला है, जिसमें गदा है, शंख है, चक्र है, पुष्प है, वो रूप दिखाइए, मुकुट वाला रूप दिखाइए, तो बाद में भगवान ने उसे अपना चतुर्भुज रूप दिखाया। लेकिन अगले अध्याय में भगवान अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं, ये त्वे क्षरम निर्देश्यम व्यक्तम पर्युपासते सर्वत्र गम चिंत्यम च कूटस्थम चलम ध्रुवम संयम येन्द्रिय ग्रामम सर्वत्र सम बुद्धयः ते प्राप्नुवन्ति सर्वभूत हिते रताः। अध्याय बारह के इन श्लोक संख्या तीन और चार के अर्थ को आप बड़े ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। परंतु जो पुरुष इंद्रियों के समुदाय को भली भांति बस में करके मन बुद्धि से परे सर्वव्यापी अकथनीय स्वरूप और सदा एक रस रहने वाले नित्य अचल निराकार अविनाशी सचिदानंद घन ब्रह्म को निरंतर एक ही भाव से ध्यान करते हुए भजते हैं, वे संपूर्ण भूतों के हित में रत और सब में समान भाव वाले योगी मुझको ही प्राप्त होते हैं। भगवान का वह रूप जो अविनाशी है, अजर है, अमर है, निराकार है, अचिंत्य है, सर्वव्यापी है, अजर है, अमर है, अच्छेद्य है, अक्लेद्य है, वह रूप जो मन और बुद्धि से परे है, जिसे निराकार रूप कहते हैं, जिस रूप को परमात्मा के जिस रूप को तत्वदर्शी संतों की शरण में उनके चरणों में जाकर जाना और देखा जा सकता है। भगवान कहते हैं मेरे उस रूप का जो ध्यान लगाते हैं, भैया ध्यान किसका लगा जा, लगाया जाता है? ध्यान आप उसी का लगा सकते हैं जो आपने पहले से देख रखा है। यदि आप विष्णु भगवान का ध्यान लगाते हैं तो उनकी जो छवि, जो उनका चरित्र, जो उनका चित्र आपके मानस पटल पर पहले से अंकित है, चाहे भगवान शिव का है, चाहे किसी और का है, चाहे ताजमहल का है, चाहे लाल किले का है, चाहे कुतुब मीनार का है। आप कुतुब मीनार का ध्यान करेंगे तो आपके ध्यान में कुतुब मीनार आएगी ना। तो भगवान का जो निराकार रूप है, यहाँ रूप शब्द का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि अपनी बात को क्लियर कर सकूँ। वैसे तो भगवान अरूप हैं, ना रूप है, ना रंग है, ना आकार है, कुछ भी नहीं है, लेकिन ये रूप शब्द जो मैं बार-बार इस्तेमाल कर रहा हूँ वो केवल और केवल भावों को क्लियर करने के लिए, ताकि आपकी समझ में आ सके, इसलिए यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ। प्यारे भाइयों बहनों, अब श्रीमद् भागवत गीता के चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक की तरफ चलते हैं, जहां भगवान अर्जुन को तत्व ज्ञान प्राप्ति का उपाय बताते हुए कहते हैं कि हे अर्जुन, उस ज्ञान को तू तत्वदर्शी संतों के चरणों में जाकर समझ। तद्विधि प्राणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनः इस तत्वदर्शिना। अब यहां पर हम रूप की बात नहीं करेंगे, क्योंकि परमात्मा तो आकार विहीन है, रूप विहीन है। भगवान कहते हैं उस ज्ञान को तू तत्वदर्शी महात्माओं के चरणों में जाकर समझ, उन्हें भली भांति दंडवत प्रणाम करने से, उनकी सेवा करने से और कपट छोड़कर सरलतापूर्वक उनसे प्रश्न करने से वे तत्व ज्ञान को भली भांति जानने वाले ज्ञानी जन तुझे तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे। परमात्मा का रूप जानने के लिए, परमात्मा को देखने के लिए, परमात्मा से मिलने के लिए भगवान ने जिस शब्द का इस्तेमाल किया है वो क्या है? उपदेश का। बातों से, इशारे से परमात्मा के तुझे दर्शन कराएंगे। तो बख्शिश करो, कृपा करो। जो परमात्मा निराकार है, जो परमात्मा अदृश्य नहीं है, जो परमात्मा माया में रमा हुआ है, माया जिस परमात्मा में, जिस निराकार परमेश्वर में रमी हुई है, वो प्रकट कैसे होता है? ठीक इसी तरह से जैसे किसी जल के तालाब में पूरे जल को काई ने ढक रखा हो, काई ने ढक रखा हो और कोई व्यक्ति हाथ बढ़ाकर उस काई को हटाए तो नीचे से निर्मल जल प्रकट हो जाता है। उसी तरह से इन आंखों पर परमात्मा तो प्रकट है। यहाँ यह समझना बहुत जरूरी है कि परमात्मा छुपा हुआ नहीं है। दरअसल हमारी आंखों पर माया का पर्दा चढ़ा हुआ है जो हमें परमात्मा से मिलने नहीं देता, जो हमें परमात्मा को दिखने नहीं देता। परंतु जैसे ही सदगुरु हमारी आंखों से इस संसार में पड़ी हुई इस माया के पर्दे को हटाते हैं, परमात्मा हमारे सामने प्रकट हो जाते हैं। निराकार रूप उनका जो अनंत है, अभेद्य है, अच्छेद्य है, अक्लांत है, जो अचिंत्य है, अकाट्य है, सर्वव्यापी है, जो जलता नहीं, कटता नहीं, भीगता नहीं, सूखता नहीं, आता नहीं, जाता नहीं, स्थिर है, मौजूद है, आंखों के सामने है, वो रूप हमें परमात्मा का गुरु की कृपा से नजर आने लगता है। मैंने देखा है ना, इसलिए यह बात आपके चरणों में रख रहा हूं। यदि इतनी पूरी बात सुनने के बाद भी आपको कोई शंका है तो आप एक बार निरंकारी माता जी के चरणों में आइए, सदगुरु के चरणों में आइए, किसी ब्रह्मज्ञानी तत्वदर्शी महात्मा से, निरंकारी महात्मा से उस ज्ञान को प्राप्त कर लीजिए। और आपको यदि लगता है कि वो ज्ञान जो गीता में भगवान ने कहा, मैं इस चित्र की बात नहीं कर रहा हूँ या इस वाले चित्र की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसके बारे में भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भागवत गीता के चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कह रहे हैं। वो जो तत्व ज्ञान है, वो तत्व ज्ञान यदि आपको निरंकारी मिशन में आने के बाद लगता है कि ये वो ज्ञान नहीं है, तो फिर कोई बंधन नहीं है, आपका रास्ता खुला है, ना ही कोई पाबंदी है, ना ही कोई शर्त है। इस ज्ञान से उस ज्ञान को जो आपने पढ़ा है, अभी देखा तो नहीं है, उस ज्ञान को मिलाइए, सच लगता है तो फिर आप इसका चिंतन कीजिए, जीवन आपका सफल हो जाएगा, मनुष्य जीवन का उद्देश्य पूर्ण हो जाएगा। और यदि आपको कोई शक लगता है तो रास्ता खुला है, आप जा सकते हैं। बख्शिश करो। इन्हीं शब्दों के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। video यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा।
और इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन्यवाद।